हाय एवरीवन कैसे हो आप सब? फ्रेंड्स ये हमने आज बनाए हैं स्प्रिंग रोल और स्प्रिंग रोल की A to Z step by step मैंने कोशिश करी है कि रेसिपी मैं आपको बताऊँ, जिसमें सब्जियों की कटिंग भी है और इनकी जो स्प्रिंग रोल की शीट्स भी बनाना मैंने बताया है, उनको फ्राई कैसे करना है, कितना करना है और उसकी प्लेटिंग तक। तो ध्यान से आप वीडियो को ज़रूर देखिएगा और अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने ले ली है कुछ सब्ज़ियाँ जो मेरे पास अवेलेबल थी। तो मैंने यहाँ पे मेन इंग्रेडिएंट इसका जो है पत्ता गोभी है, जिसे कैबेज बोलते हैं हम। और साथ ही मैंने ले ली है एक गाजर, हरी मिर्च। आप चाहें तो ना भी डालें हरी मिर्च। और ये हाफ़ मेरे पास पड़ी थी येलो, रेड और ग्रीन बेल पेपर हाफ़ मैं यूज़ कर चुकी हूँ। तो चलिए अब हम कर लेते हैं इसकी कटिंग। मैंने आपको बताया था कि मैं कटिंग भी आपको बताऊँगी कैसे मैंने इसकी कटिंग करी है सब्जियों की। यहाँ पे पत्ता गोभी को सेंटर से कट कर लेंगे और मेरे पास ये चिप्स कटर पड़ा था जिसे हम सलाद कटर भी बोलते हैं, उसी से मैंने इसको किस लिया और ये देखिए कितने अच्छे से हमारे पास ये पत्ता गोभी के जो है लच्छे मिल गए हमें। तो हम इसी तरह से ये जो हाफ़ हमारे पास बेल पेपर पड़ी है येलो, उसमें से बीज भी रिमूव कर देंगे। उसी से देखिए मैं किस तरह से इसका यूज़ कर रही हूँ सब्जियों को काटने के लिए। तो हमारे पास चीज़ें कई बार पड़ी होती हैं, हम का यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इजी भी हो जाएगा, काम जल्दी भी हो जाएगा। तो इस तरह से हम सब्जियों की कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये देखिए पतले पतले बिल्कुल स्लाइसेस मिला। इसी तरह कैरेट को कर लूँगी। पहले इसके चिप्स टाइप इसमें से निकल आएँगे, फिर मैंने उसको नाइफ से बारीक बारीक कट कर लिया था। यहाँ हमने बारीक कटिंग कर ली है हरी मिर्च की। तो ये चाहे तो आप स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर रख लिया हमने गैस पर पैन और ये थोड़ा हैवी तले का ही लेंगे हम। इसमें डाल दिया मैंने ऑयल। कोई भी आप रिफाइंड ऑयल डाल सकते हैं। मस्टर्ड ऑयल ना डालें क्योंकि उसकी थोड़ा स्मेल अलग होती है। और सारी पत्ता गोभी हम इसमें डाल देंगे। तो साथ ही हम डाल देंगे इसमें जो हमने अभी सब्ज़ियाँ कट करी थी। आप चाहें तो नाइफ का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास इस तरह का सलाद कटर नहीं है। तो ये सारी जो सब्ज़ियाँ हम इसमें मिक्स कर देंगे। इस तरह से इसको हम चलाते रहेंगे। हमने इसको ज़्यादा कुक नहीं करना। 50 परसेंट हमने सिर्फ़ इसको कुक करना है क्योंकि 50 परसेंट जो है फ्राई करते हुए हो जाएगा। तो साथ ही अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच के, दो से भी कम चम्मच है जो मैंने विनेगर यूज़ करा है व्हाइट विनेगर, सिरका, डार्क सोया सॉस डालूँगी एक चम्मच। ये डाल दिया हमने डार्क सोया सॉस।
नमक स्वाद अनुसार, और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच काली मिर्च। पिसी हुई काली मिर्च है, अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। हमने इसको सिर्फ़ उतना ही पकाना है कि इसका मॉइस्चर हमने देखिए पूरा खत्म कर दिया, पानी नहीं रहना चाहिए। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए सब्जियों को रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया एक और बाउल। इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप मैदा, आधा कप कॉर्नफ्लोर, आधी छोटी चम्मच नमक डाली है और सूखा ही इनको हम पहले मिक्स कर लेंगे। अब ये सारा कुछ अच्छे से मिक्स हो गया। इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप पानी। तो पहले हम इसको इस तरह से फेंट लेंगे, देखते हैं कि कितना ये बैटर हमारा रेडी होता है। तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी अभी बहुत गाढ़ा है, यहाँ मैं दिखा देती हूँ आपको। तो हमें ये काफ़ी पतला चाहिए, तो इसमें मैं एक कप पानी और डाल देती हूँ, थोड़ा थोड़ा डालती हूँ, देखती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक कप पानी और डाली, ये बिल्कुल सही बना है। ये देखिए इतनी कंसिस्टेंसी हमें इसकी चाहिए। तो कड़छी पे लगा के दिखाती हूँ, ये फिंगर लगाई मैंने तो ये ये देखिए हट गया। इसका मतलब ये हमारा जो है बैटर बिल्कुल रेडी है, पतला इतना चाहिए हमारे को। एक दूसरा बाउल ले लेंगे, बस ध्यान रखिए कि इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। तो कई बार हमें पता नहीं लगता, तो मैंने सोचा इसमें पहले हम दूसरी छन्नी में छान लेंगे, जो लम्स हैं वो बिल्कुल निकल गए हैं। और यहाँ पर ये देख सकते हैं हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। एक भारी तले का ही हम लेंगे तवा। तवा ले लीजिए, फ्राई पैन ले लीजिए, कोई भी चौड़े या नीचे से जो जिसका सरफेस बिल्कुल फ्लैट होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं इस तरह से इसमें डाल दूँगी डोसे की तरह और इसको चारों साइड हम इस तरह से फैला लेंगे। तो ये देखिए पूरा फैल गया और जो एक्स्ट्रा है वो हम इसमें वापिस से उसी बर्तन में निकाल लेंगे। यहाँ पर मैंने उसी में निकाल लिया। तो ये साइड से भी छोड़ रहा है जगह को, अभी फर्स्ट डाल रही हूँ ना इसमें भी, इसलिए थोड़ा सा पहले वाले में थोड़ा सा इस तरह से हो जाता है। तो मेन हमें इसकी गोलाई का नहीं चाहिए, मेन हमें ये है कि ये पतली शीट बननी चाहिए। तो क्योंकि गोलाई का कोई इसमें लेना देना नहीं है, सिर्फ हम बाद में इसको एडजस्ट कर लेंगे। ये देखिए एकदम से जैसी गर्म हुआ, ये कितनी पतली शीट आराम से उतर कर आ जाती है। तो ये है शीट बनाने का एक बहुत ही आसान तरीका। और ये देखिए कितनी ट्रांसपेरेंट बनी है। बस हमें ऐसी ही शीट्स चाहिए स्प्रिंग रोल बनाने के लिए और ये बहुत आसानी से बन जाती है। तो यहाँ पर एक और मैं डाल के देखूँ, ये इसको हमने प्लेट में निकाल लिया है। और यहाँ पर मैं करछी से वापस जो डाल रही हूँ तो सोच रही हूँ कि इसको थोड़ा डोसे की तरह बना लिया जाए। तो बहुत आसानी से ये देखिए गोल बन गया है।
मैंने कहा पहले कि शेप से इसका कोई लेना देना नहीं, थोड़ा उठा के देख लेते हैं। अभी थोड़ा ज़्यादा गीली है, ड्राई होएगी तो एकदम से अपने आप से ये उठ जाएगी। तो बहुत जल्दी बन जाती है ये। तो यहाँ पे मैंने सारी शीट्स रेडी कर ली है और बीच में मैंने डस्ट किया हुआ है इसके थोड़ा सा मैदा। कभी भी एक के ऊपर एक रखे तो मैदा ज़रूर बीच में डस्ट करे ताकि ये आपस में चिपके नहीं। तो यहाँ पर मैं एक कटोरी में और एक चम्मच मैदा ले रही हूँ और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसकी स्लरी बना लेंगे। तो ये स्लरी होगी हमारी रेडी। अब हम शीट यहाँ पे पहले ये सब्ज़ियाँ जो है मैंने एक बॉक्स में निकाल ली हैं। तो सब्ज़ियाँ भी हमारी रेडी हैं, स्लरी भी है और ये हमारी शीट्स बनकर भी तैयार हैं। तो चलिए अब हम इनमें फिलिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर पहले एक शीट को हम फैलाएँगे और यहाँ पर हमने रख लिए स्टफिंग। स्टफिंग थोड़ी सी कम ज़्यादा अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। थोड़ा सा हम इसको एडजस्ट कर लेंगे हाथ से ही। ये देखिए एडजस्ट कर लिया मैंने। और अब इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे एक साइड से। अब इसको हम दोनों साइड से इस तरह से फोल्ड कर देंगे लेफ़्ट और राइट से, और इस तरह से हम ये देखिए इस तरह से इसको रोल करते जाएँगे। तो जो लास्ट में हमारे पास थोड़ा सा जो हिस्सा बचा है और उस पर लगा देंगे स्लरी। ये सिर्फ़ चिपकाने के लिए हमें, ये देखिए हमने इसके साथ इसको चिपका दिया, थोड़ा सा साइड में लगा देंगे ताकि सब्ज़ियाँ ना निकले, अच्छे से चिपक जाए। तो वाह, ये देखिए हमारे पास बनकर तैयार हो गया है स्प्रिंग रोल। इसी तरह से हम दूसरा, तीसरा सारे रेडी कर लेंगे अपने स्प्रिंग रोल। बस ध्यान रखें कि साइड से फोल्ड ज़रूर देना है और इस तरह से हमारे ये सारे स्प्रिंग रोल जो हैं तैयार हो गए हैं। तो चलिए अब हम करेंगे फ्राई इनको। तो यहाँ गैस पर मैंने रख दिया था पहले ही तेल डालकर कढ़ाई में, और यहाँ पर ये देखिए थोड़ा सा मैंने इसमें डाल के देख लिया मैदे का रोटी तो रेडी है। मीडियम आंच पे हमने गैस को रखना है और तेल बहुत तेज गर्म नहीं करना, नहीं तो एकदम से डालते जल जाएगा। ठंडा भी नहीं रखना, नहीं तो ये पूरा पी जाएँगे अंदर तक, तो वो भी ठीक नहीं है हेल्थ के लिए। तो मीडियम आंच पर रखें और इसको मैंने गोल्डन ब्राउन होने तक इसमें फ्राई किया है। ये देखिए आप, थोड़ा सा आप कम ज़्यादा क्रिस्पी जैसा खाते हैं उस तरह कर सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल मीडियम है। तो इसी तरह से हम सारे डालते जाएँगे कढ़ाई में और सारे स्प्रिंग रोल अपने रेडी कर लेंगे। प्लीज़ बीच में लाइक देना ना भूलिएगा। तो ये लीजिए, रेडी है गर्मा गर्म स्प्रिंग रोल। और उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो देखकर समझ आ रहा होगा कि कैसे हम स्प्रिंग रोल बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक कट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, स्टफिंग पूरी हुई है इसमें।
ये देखिए, स्टफिंग पूरी अंदर तक है और पूरी भरी हुई है इसमें। ये देखिए, और आराम से कट रहा है, क्रिस्पी भी है ऊपर से एकदम से, ये नहीं कि रोटी की तरह है। और ये लीजिए, हमने कर ली इसकी प्लेटिंग। आप चाहें तो सॉस के साथ, ग्रीन चटनी के साथ, किसी भी तरह से आप इसकी प्लेटिंग कर सकते हैं और किसी तरह भी इसको सर्व कीजिए आप अपने मनपसंद से। तो आई होप आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ मैं न्यू रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, God bless you all.